भारतवर्ष एक ऐसा देश या कहें कि एक ऐसी पुण्यभूमि जहां आदिकाल से ही अनेकों महान आत्माओं ने जन्म लेकर न केवल अपने संयमी कर्तृत्वों से उपार्जित आध्यात्मिक ज्ञान से चारों दिशाओं को प्रकाशमान किया, बल्कि संपूर्ण विश्व को दया, करुणा, प्रेम और परोपकार जैसी पुण्य भावनाओं से साक्षात्कार भी कराया। परस्परो ग्रहो जीवनाम की इसी पावन परंपरा का निर्वहन करते हुए वर्तमान में भी अनेकों संत महात्मा अपने हृदय में सर्वे भवन्तु सुखिन सर्वे संतु निरामयः की भावना धारण कर प्राणी मात्र के कल्याण के लिए निरंतर प्रयासरत हैं।
जय जिनेन्द्र दर्शकों, मैं दीपिका स्वागत करती हूं आपका Jinvani Channel पर। दर्शकों, त्याग, तपस्या और वैराग्य के मूल पर आधारित हमारी श्रमण संस्कृति में जहां हजारों वर्ष पूर्व भगवान महावीर स्वामी ने जिन पंच महाव्रतों के माध्यम से मोक्ष प्राप्ति की राह दिखाई, आज पंचम काल में उन्हीं महाव्रतों को धारण कर अनेकों दिगंबर संत स्वयं तो संयम पथ पर चल ही रहे हैं, साथ ही समस्त विश्व को भी आत्म कल्याण का मार्ग दिखला रहे हैं। आर्ष मार्ग के इन्हीं महापथिकों में से एक हैं परम पूज्य अष्टांग निमित्तज्ञ गणाधिपति गणधराचार्य श्री 108 कुंथु सागर जी महाराज, जो अप्रतिम सूर्य की भांति अपनी ज्ञान ज्योति से समूचे विश्व को प्रकाशित कर रहे हैं। दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से Jinvani Channel ने उनके प्रेरणादायी जीवन वृत्त को आप तक पहुंचाने का एक छोटा सा प्रयास किया है। तो आइए इस विशेष प्रस्तुति के माध्यम से दर्शन लाभ लेते हैं पूज्य गुरुदेव के गौरवमयी जीवन के पुण्य प्रसंगों का।
दिगंबरत्व की कठिन तपश्चर्या का पालन करते हुए जिन धर्म की यश कीर्ति को संसार भर में फैलाने वाले ऐसे ही महान तपस्वियों में से एक हैं परम पूज्य अष्टांग निमित्तज्ञ गणाधिपति गणधराचार्य श्री 108 Kunthu sagar ji maharaj. स्यादवाद केशरी, निमित्त ज्ञान शिरोमणि और 20वीं सदी के प्रथम गणाधिपति जैसी अनेकों उत्कृष्ट उपाधियों से विभूषित आचार्य श्री वर्तमान समय के ऐसे श्रेष्ठ साधक हैं जिनके पावन चरणों के स्पर्श मात्र से ही बंजर भूमि भी उपवन बन जाती है और उनकी वात्सल्यमयी छांव ऐसी है जिसमें शरण लेने वाले दीन दुखियों की समस्त पीड़ाओं का स्वतः ही नाश हो जाता है। यही कारण है कि चाहे अमीर हो या गरीब, जैन हो या फिर कोई जैनेतर, सभी उनकी एक झलक पाने को लालायित रहते हैं। कठोर तपश्चर्या के बल पर वीतरागता के उच्चतम पद की यात्रा पर चल रहे इस महामानव का जन्म राजस्थान राज्य के जिला उदयपुर स्थित ग्राम बाठरडा कला की धर्मपरायण दंपति पंडित रेवाचंद जी लोलावत एवं श्रीमती सोहनबाई लोलावत के यहाँ 12 जून सन 1946 को दोपहर 1:35 पर हुआ।
विशाखा नक्षत्र में उत्पन्न हुए इस बालक के मुख पर जन्म से ही अद्भुत और अलौकिक तेज एवं महापुरुषों जैसी धार्मिक छवि दिखाई देने लगी। किंतु स्वभाव में भगवान श्री कृष्ण जैसी चंचलता और नटखटपन होने के कारण माता पिता ने बालक का नाम कन्हैया रखा। जन्म के कुछ दिनों बाद पिता श्रीमान रेवाचंद जी ने बालक कन्हैया की कुंडली एक ज्योतिषाचार्य को दिखाई। कुंडली देख ज्योतिषाचार्य ने पिताजी से कहा, आपका यह बालक ज्यादा समय के लिए परिवार के साथ नहीं रहेगा, कुछ ऐसे निमित्त बनेंगे जो इसे आपसे दूर कर देंगे। ये बात सुन पिताजी भय से व्याकुल हो उठे, क्योंकि वे पहले से ही अपने 3 पुत्रों की अकाल मृत्यु से दुखी थे और इसी भय के कारण वे बठेड़ा गांव छोड़ 5 किलोमीटर दूर शीसवी गांव में जाकर बस गए।
कि जब महाराज जी का जब जन्म हुआ था उस टाइम पे पंडित जी को जब कुंडली दिखाई थी, तब उन पंडित जी ने ये कहा था उनके पिताजी को कि ये आपके साथ रहेगा भी नहीं, ये बहुत दूर जाएगा आपसे।
श्रीमान रेवाचंद जी स्वयं अध्यात्म के साथ साथ अनेक लौकिक विषयों के भी ज्ञाता थे, इसलिए उन्होंने स्वयं घर पर ही कन्हैया को भाषाई शिक्षा के साथ साथ गणित, विज्ञान आदि विषयों का ज्ञान दिया। इसके अलावा वे प्रतिदिन कन्हैया को अपने साथ देवदर्शन और नमोकार मंत्र आराधना के लिए मंदिर ले जाते थे, जिससे धर्म में भी उनकी अभिरुचि उत्पन्न हो। प्राथमिक शिक्षा के बाद पिताजी ने आगे की शिक्षा ग्रहण करने के लिए बालक कन्हैया को बठेड़ा के ही राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में प्रवेश दिला दिया। अद्भुत मेधा के धनी कन्हैया परीक्षाओं में उत्तम अंकों के साथ उत्तीर्ण होते गए। धीरे धीरे समय बीतता गया। कन्हैया अब युवा कन्हैया लाल हो गए। पिताजी ने परिवार की आर्थिक स्थिति को देखते हुए उन्हें व्यापारिक अनुभव प्राप्त करने के लिए अपने मित्र सेठ मांगीलाल के पास उदयपुर भेज दिया, जहां मन लगाकर उन्होंने सेठ मांगीलाल का व्यापार संभाला। किंतु कुछ माह बाद कन्हैया लाल अपनी बहन के पास अहमदाबाद पहुंच गए, जहां उन्होंने अपने बहनोई से व्यावसायिक ज्ञान ग्रहण कर कुछ ही समय में स्वयं का व्यवसाय प्रारंभ कर दिया।
महाराज जी का ऐसा था कि उनको देखते ही आधा तो मन में कुछ है, शंका है, कुछ भी है, उनको देखते ही आधी चीज़ें गायब हो जाती थी। तो मुझे ऐसा लगा कि एक पिता की छवि मुझे उनमें देखनी स्टार्ट हो गई थी और मुझे बहुत अच्छा लगा। आज तो ये है कि कोई भी काम होगा उनके आशीर्वाद के बिना ना हमने किया है और ना कभी करेंगे। तो मैं यही कामना करती हूँ कि गुरुदेव जी का आशीर्वाद सदा हम पर बना रहे, उनका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक रहे और ऐसे ही उनका आशीर्वाद मुझ पर, मेरे सब पूरे परिवार पर बना रहे।
व्यापार धंधा सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, किंतु धीरे धीरे उनका मन व्यापार में कम और प्रभु भक्ति और अध्यात्म में अधिक लगने लगा। अब वे अपना अधिकांश समय नगर में आए संत महात्माओं की सेवा में व्यतीत करने लगे।
वैसे हमारा वैराग्य का जो कारण है वो आचार्य श्री के मुनियों के दर्शन करने से ही वैराग्य का कारण बना है। और वैसे पूर्व में भी हम मुनि थे ऐसा हमें भास होता है, तो वो संस्कार भी छोटी सी उम्र में मुनि का दर्शन करने से वैराग्य बढ़ गया।
संसार की असारता का ज्ञान होने पर कन्हैया लाल अहमदाबाद में ही चातुर्मास कर रहे परम पूज्य आचार्य 108 श्री मंदर सागर जी महाराज एवं आचार्य श्री सुबाहु सागर जी महाराज की शरण में जा पहुंचे। वैराग्य प्राप्ति की तीव्र अभिलाषा को देख आचार्य श्री मंदर सागर जी महाराज ने कन्हैया लाल की प्रार्थना स्वीकार कर ली और सन 1966 में उन्हें विधिवत यज्ञोपवीत संस्कार प्रदान कर दिए।
66 का चातुर्मास आचार्य श्री मंदिर महाराज, आचार्य सुभव सागर महाराज का अहमदाबाद में हुआ। फिर उनकी चरण सानिध्य में पूरा का पूरा चातुर्मास उनके साथ रहे, उनका उपदेश सुना, उनकी वैयावृत्ति की, उनकी सेवा की, उनको आहार दान दिया।
कन्हैया लाल ब्रह्मचर्य व्रत धारण करने वाले हैं। जैसे ही यह बात उनके परिजनों को पता चली तो उन्हें अहमदाबाद से वापस लाकर घर में कैद कर लिया। पर जिसके हृदय में वैराग्य के पुण्य भाव हिलोरे ले रहे हों तो कोई सांसारिक राग भला उन्हें कैसे बांध सकता था। मात्र 7 दिनों बाद ही कन्हैया कैद से भाग निकले और गुरुदेव की शरण में पहुंचकर ब्रह्मचर्य व्रत धारण कर लिया। इस बीच परिजनों ने उन्हें घर वापस लाने के कई प्रयास किए, किंतु कन्हैया लाल अपने निर्णय पर अटल रहे। गुरु सानिध्य में मांगी तुंगी, गजपंथा, कुंथलगिरी आदि तीर्थों के दर्शन करते हुए वे सन 1967 में जा पहुंचे श्रवण बेलगोला, जहां गोमटेश्वर बाहुबली भगवान के महामस्तकाभिषेक के दर्शनों के साथ ही उन्हें परम पूज्य आचार्य श्री महावीर कीर्ति जी महाराज के दर्शनों का भी सौभाग्य प्राप्त हुआ। पूज्य गुरुवर को देखते ही कन्हैया के मन में स्वयं को उनके चरणों में अर्पित करने की आकांक्षा उत्पन्न हो उठी। कन्हैया लाल की संघ में रहने की अभिलाषा को देख आचार्य श्री संघस्थ आरिका श्री विजयमती माता जी ने पूज्य गुरुवर से कन्हैया लाल को आश्रय प्रदान करने की प्रार्थना की। माता जी के आग्रह को स्वीकार कर गुरुदेव ने ब्रह्मचारी कन्हैया का साक्षात्कार लेकर उन्हें संघ में रहने की स्वीकृति प्रदान कर दी।
उसके बाद आचार्य महावीर कीर्ति जी का पुनर्दर्शन 1967 के अंदर गोमटेश्वर में हुए। उनके चरणों में विनती की, भगवान भव समुद्र से पार मुझे होना है, मुझे जैनेश्वरी दीक्षा चाहिए, मैं आपके संग में रहना चाहता हूँ।
आचार्य श्री ने प्रवेश दिया।
द्वितीय प्रतिमा व्रत धारण कर ब्रह्मचारी कन्हैया लाल जी दिन रात गुरु सेवा में तल्लीन हो गए। तप और साधना के निर्मल पथ पर चल रहे ब्रह्मचारी कन्हैया लाल जी ने अल्प अवधि में ही अपनी योग्यता से आचार्य भगवान को प्रभावित कर लिया और इस योग्यता का परितोषक उन्हें मिला मुनि दीक्षा के रूप में। 7 जुलाई 1967 को माता पद्मावती के मूल स्थान अतिशय क्षेत्र हुमचा में परम पूज्य आचार्य श्री महावीर कीर्ति जी महाराज ने स्वयं अपने करकमलों से ब्रह्मचारी कन्हैया जी को मुनि दीक्षा देकर उनके हृदय की अंतरम गहराइयों में बसी वैराग्य भावना को साकार रूप प्रदान कर दिया और ब्रह्मचारी कन्हैया अब बन गए मुनि श्री 108 कुंथु सागर जी महाराज।
आषाढ़ शुक्ला दोज मुनि दीक्षा का भाव हुए। आचार्य श्री ने मुनि दीक्षा दिया और नाम कुंथु सागर रखा।
मुनि दीक्षा के उपरांत आपने कठिन साधना करते हुए प्रत्येक क्षण को आध्यात्मिक सृजनता में लगा दिया। इस दौरान आपने सिद्धांत कौमुदी को तो कंठस्थ किया ही, साथ ही चारों अनुयोग, कर्मकांड, तत्वार्थ सूत्र एवं रत्नकरण श्रावकाचार जैसे विशिष्ट आगम ग्रंथों का अध्ययन करके अपने ज्ञान की सीमाओं को विस्तृत किया। महेसाणा प्रवास के दौरान जब आचार्य श्री को अपने दिव्य ज्ञान से इस बात का अनुभव हो गया कि इस धरा पर रहने की समयावधि अब पूर्ण होने को है, तब उन्होंने पूरे संघ को बुलाकर मुनिश्री सम्मति सागर जी महाराज को पट्टाचार्य पद एवं मुनिश्री कुंथु सागर जी महाराज को गणधर पद प्रदान किया और फिर 6 जनवरी सन 1972 को देह त्याग अस्ताचल में विलीन हो गए। आचार्य श्री महावीर कीर्ति जी की समाधि होने के उपरांत नवाचार्य श्री सम्मति सागर जी महाराज की आज्ञा से जयपुर में हुए अपने पहले स्वतंत्र चातुर्मास के दौरान आपने अपने दीक्षा गुरु परम पूज्य आचार्य श्री महावीर कीर्ति जी महाराज की चरण पादुका को प्रतिष्ठित कर कुंथु विजय ग्रंथमाला की स्थापना की। इसी वर्षायोग में आपके करकमलों से प्रथम जैनेश्वरी दीक्षा बठेड़ा निवासी श्री झमकलाल जी को दी गई। अगले कई वर्षों तक अपने मुखारविंद से धर्मामृतों की वर्षा करते हुए आप 1975 में शिखर जी पहुंचे और 108 बार तीर्थराज की वंदना की। तत्पश्चात 1978 में सोनागिरी जी में प्रवास के दौरान आपने यंत्र, तंत्र और मंत्र की महान शास्त्र लघु विद्यानुवाद का संकलन किया। आपने हजारों मील की पदयात्रा कर देश भर में धर्म प्रभावना की और कई भाव्यात्माओं को अपनी वात्सल्यमयी छांव में शरण देकर उनका उद्धार किया।
सन 1980 में अकलूजा में हुए चातुर्मास के दौरान आपके मुखारविंद से हुई अमृत वर्षा में भीगकर हजारों श्रावक जनों को अपूर्व आनंद की प्राप्ति हुई। न्याय, धर्म, आयुर्वेद, ज्योतिष, मंत्र तंत्र, व्रत एवं दर्शन आदि विषयों में आपके अद्भुत ज्ञान को देख समूचे समाज ने आपको किसी पदवी से अलंकृत करने का निर्णय लिया और फिर कर्नाटक एवं महाराष्ट्र की सीमा पर स्थित बेडकी हाल ग्राम में आचार्य श्री विमल सागर जी महाराज ने आचार्य पद के संस्कार देते हुए आपको गणधराचार्य की पदवी प्रदान की।
विमल सागर जी महाराज साहब ने गणाधिपति गंधाचार्य, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी पदवी है आज के ज़माने में या आज इस युग में, सिर्फ और सिर्फ कुंथु सागर जी महाराज साहब ही हैं जिनके पास ये गणाधिपति गंधाचार्य की पदवी है। इसके अलावा आज की तारीख में किसी के पास भी नहीं है। ऐसा साधु, इतना सीधा साधु वापस कभी भारत में नहीं जन्मे।
धर्म प्रभावना के इसी क्रम में शमनेवाड़ी में आपके पावन सानिध्य में दीपावली पर श्री इंद्र वज्र विधान का भव्य आयोजन किया गया। इस भव्य अनुष्ठान में संघ सहित पधारे भारत गौरव आचार्य रत्न श्री देश भूषण जी की आज्ञा से समाज ने आपको वात्सल्य रत्नाकर पद से और फिर विधान के समापन अवसर पर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा करते हुए आपको स्यादवाद केशरी पद से अलंकृत किया।
पाएंगे दर्शन गुरुवर के, करेंगे जीवन का कल्याण।
अपने विशाल संघ के साथ शिखरजी में अनंतानंत परम सिद्धों की आराधना करने के पश्चात सन 1989 में जब आपके पावन चरण हस्तिनापुर की पुण्य धरा पर पड़े तो वहां भी ज्ञान की पावन गंगा प्रवाहित हुई। आपके सानिध्य में वहां अखिल भारतीय विद्युत सम्मेलन का भव्य आयोजन हुआ, जिसमें समाज को आचार्य कुंद कुंद देव आदि की जीवनी पर साधुओं के गहन वार्तालाप को श्रवण करने का सौभाग्य मिला। अपनी एकाग्रचर्या और धर्मनिष्ठा से ओतप्रोत स्वभाव के कारण आपने न केवल धर्म क्षेत्र में बल्कि समाज को सन्मार्ग पर चलाने के उद्देश्य से कई उद्धारक कार्य भी करवाए। आपके जीवन का शायद ही कोई ऐसा हिस्सा हो जिसमें अतिशय और चमत्कारिक घटनाएं ना हुई हो। ज्योतिष मार्तंड एवं भृगु संहिता विशेषज्ञ श्री धनपाल सिंह जैन के साथ हुई विस्तृत ज्ञान चर्चा के दौरान जहां स्वयं माता पद्मावती ने प्रकट हो आपको दर्शन दिए, तो वहीं पदमपुरा में आपने पदम प्रभु भगवान की ऐसी प्रतिमा स्थापित करवाई जिसके बारे में कहा जाता था कि जो भी इस प्रतिमा को स्थापित करवाएगा उसे बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। और हुआ भी कुछ ऐसा ही। जैसे ही आपने प्रभु प्रतिमा स्थापित कराई, आपका स्वास्थ्य कुछ दिनों तक बहुत खराब रहा, लेकिन कुछ समय बाद आपके दृढ़ संकल्प से सब कुछ पहले की भांति सामान्य हो गया।
धर्म कार्यों की इसी श्रृंखला में जहां सन 1982 में आपने सांगानेर जैन मंदिर में अतिशयकारी जिन प्रतिमाओं को भूगर्भ से जनता के दर्शनार्थ निकाला, तो वहीं 1993 में वर्षा योग के दौरान आपके ही सानिध्य में उदयपुर के अणिंदा पार्श्वनाथ दिगंबर जैन मंदिर को नया और भव्य स्वरूप प्राप्त हुआ। यह आपकी ही तप साधना का प्रतिफल है कि लगभग 2000 वर्ष प्राचीन भगवान पार्श्वनाथ की अतिशयकारी प्रतिमा से सुशोभित यह चमत्कारिक मंदिर आज भारत का एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल बन गया है। सन 1994 में राजस्थान के प्रतापगढ़ में बड़े ही भव्यता के साथ आपकी 28वीं दीक्षा जयंती मनाई गई, जिसमें समाज ने आपको भारत गौरव की उपाधि से सम्मानित किया और इसी वर्ष चातुर्मास में दिगंबर और श्वेतांबर समाज सहित अन्य धर्मों के लोगों ने आपके प्रवचनों को लिपिबद्ध कर कुंथु अमृतवाणी नामक ग्रंथ भी प्रकाशित करवाया, जिससे देश भर के लोगों को आपके अमृत वचनों का लाभ मिल पाए। सन 1998 में समाज द्वारा 20वीं सदी के प्रथम गणाधिपति पद से अलंकृत होने के पश्चात जब गुरुदेव ध्यान साधना हेतु योग्य स्थान की तलाश करते करते सन 2000 में इचल करंजी आ पहुंचे, तो रात्रि विश्राम के दौरान माता पद्मावती ने स्वप्न में आकर कहा कि कल दो व्यक्ति आकर क्षेत्र के लिए उपयुक्त स्थान दिखाएंगे और भोर होते ही हातक नगले स्थित मंदिर के पंडित महावीर एवं राजू निगावे आपके पास आए और आलते गांव के पास ही अर्धचंद्राकार पर्वत की तलहटी में करीब 15 एकड़ भूमि दिखाई। वास्तु अनुसार योग्य भूमि देख आपने पीली सरसों मंत्रित कर चारों दिशाओं में बिखेर दी। शीघ्र ही ट्रस्टियों ने किसानों से वह भूमि क्रय कर ली और फिर 5 सितंबर सन 2001 में पूज्य गुरुदेव और संघस्थ साधु संतों के सानिध्य में मंदिर जी का भूमि पूजन एवं वयोवृद्ध मुनि सेवा आश्रम का शिलान्यास हुआ। इसी पावन अवसर पर आचार्य श्री ने तीर्थंकर श्री 1008 कुंथुनाथ भगवान को क्षेत्र का मूल नायक एवं तीर्थ का नाम कुंथुगिरी घोषित कर दिया।
आज दिगंबर जैन समाज की कुंथुगिरी क्षेत्र एक धरोहर हो गई है।
तीव्र गति से हुए निर्माण कार्य के फलस्वरूप 2005 में आचार्य श्री ने 108 फणधारी कलिकुंड चिंतामणि पार्श्वनाथ भगवान की पद्मासन मुद्रा वाली प्रतिमा में सूर्य मंत्र देकर उसकी प्राण प्रतिष्ठा कर दी। प्रत्येक पूर्णमासी को जब भगवान की इस मनोहारी प्रतिमा का पंचामृत अभिषेक किया जाता है तो प्रतिपल रंग बदलती और इंद्रधनुषी छटा बिखेरती इस प्रतिमा के नयनाभिरामी दृश्यों को निहारने यहाँ भक्तों का सैलाब उमड़ पड़ता है। सन 2013 में 11 से 18 मई के मध्य पूज्य गुरुदेव के सानिध्य में एक साथ 24 तीर्थंकरों के ऐतिहासिक भव्य पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव एवं महामस्तकाभिषेक के पूर्ण होने के साथ ही दक्षिण में भी श्री सम्मेद शिखर जी तीर्थ एवं 72 जिनालयों सहित सम्मेदाचल पर्वत की यात्रा का शुभारंभ हो गया।
इस पुण्य अवसर पर आचार्य श्री देवनंदी जी महाराज एवं आचार्य श्री सुविधि सागर जी महाराज सहित अनेकों संत महात्माओं की उपस्थिति ने महोत्सव को और भी भव्यता प्रदान की। गुणग्राहिकता, आर्ष आगम निष्ठा, मंत्रदुष्टा, प्राचीन ग्रंथ संशोधक आदि गुणों से परिपूर्ण आचार्य श्री की शरण में आए अनेकों शिष्यों को उन्होंने धर्म मार्ग की ओर अग्रसर किया। आचार्य कनकनंदी, आचार्य पद्मनंदी, आचार्य देवनंदी, आचार्य विद्यानंदी, आचार्य गुप्तिनंदी एवं आचार्य गुणधर नंदी जैसे 100 से अधिक शिष्य हैं जो गणधराचार्य से शिक्षा पाकर आज देश भर में जिन शासन की प्रभावना कर रहे हैं।
महाराज जी धर्म पथ पर चले, जब तक आज तक जीव जग की कल्याण पथ पर चल रहे हैं।
गुरुदेव बहुत दयालु है, हर एक प्राणी मात्र के प्रति दया रखते हैं। गुरुदेव ने अपना पूरा जीवन परोपकार के लिए व्यतीत किया हुआ है।
पूज्य गुरुवर का वात्सल्य ऐसा है कि मनुष्यों के साथ साथ पशु पक्षी भी उनके दुलार की प्रतीक्षा करते हैं। अपने भक्तों को लेकर उनके हृदय में किसी प्रकार का भेद नहीं है। यही कारण है कि जो एक बार पूज्य गुरुवर की शरण में आ गया तो समझो वह उनका ही होकर रह गया। गुरुदेव ने न केवल देश भर में अनेकों तीर्थों का जीर्णोद्धार व नवनिर्माण करवाया, बल्कि नई पीढ़ी में भारतीयता के संस्कार रोपित करने के उद्देश्य से आयुर्वेद, विधान, मंत्रवाद, प्राचीन इतिहास, प्राचीन धर्म परंपरा, प्रतिष्ठा, विधि एवं ज्योतिष आदि में कई महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना भी की है। सदैव लोक कल्याण को अपना कर्तव्य मानने वाले ऐसे महामानव महातपस्वी के श्री चरणों में Jinvani Channel त्रय बार नमोस्तु निवेदित करता है। नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव।